नमस्कार मित्रों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है YouTube channel Job Alert Guru में। दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं बेरोजगारी भत्ता 2019 का आय प्रमाण पत्र के आप किस तरह से भरेंगे, आई आप किस तरह से भरेंगे, दोनों ही आय प्रमाण पत्र के फॉर्मेट के बारे में हमारे द्वारा आपको डिटेल में बताई जाएगी। दोस्तों सबसे ज्यादा जरूरी आपके पास आई जो अनेक्सर दिया गया उसे आपको दोबारा से भरना होगा। दोस्तों अगर आपने पहले से अपलोड कर रखा है तो भी आपको दोबारा से अपलोड करना होगा। ये एक नया तरीका दिया गया आय प्रमाण पत्र अनेक्सर आई भरने का। दोस्तों अगर आपने आई जो दिया गया अनेक्सर, अगर आपने नया जो फॉर्मेट है उनके अनुसार अगर अपलोड नहीं किया है तो आपका आय प्रमाण पत्र का ऑब्जेक्शन मिल जाएगा। इसलिए आप अपना जो अनेक्सर आई दिया गया है उसे आप दोबारा से डाउनलोड कर लें, उसे प्रिंट कर लें, उसको किस तरह से भरना है, किस तरह से नोटरी द्वारा अटेस्टेड करवाना है और अनेक्सर आई पर कितने रुपए का स्टाम्प टिकट लगेगा। साथ ही आपका जो अनेक्सर आई होगा वो रजिस्टर्ड भी होगा, तो वो रजिस्टर्ड कहां पर होगा, किस तरह से होगा, ये सभी जानकारी हमारे द्वारा आपको डिटेल में बताई जाएगी। दोस्तों अगर आपने अनेक्सर आई है वो दोबारा से डाउनलोड कर प्रिंट कर अगर अपलोड नहीं किया है या फिर आपके पास आय प्रमाण पत्र का ऑब्जेक्शन है तो यही आपको आई अनेक्सर दिया गया, इसे आपको डाउनलोड कर और प्रिंट करना है, नोटरी के द्वारा अटेस्टेड करना है और उस पर स्टाम्प टिकट है वो चिपकाना है। तो ये सभी जानकारी जानने के लिए आप हमारे साथ बने रहिए, वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। दोस्तों अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबा लें ताकि इसी प्रकार के वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और इस वीडियो को लाइक कीजिए। तो आइए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपको बताते हैं कि आय प्रमाण पत्र या फिर मुख्यमंत्री युवा सम्बल योजना 2019 में जो आय प्रमाण पत्र का अनेक्सर आई दिया गया इसे आपको किस तरह से भरना है। साथ ही आपको अनेक्सर आई और सेल्फ डिक्लेरेशन जो 10 नंबर पॉइंट में दिया गया इसे आपको दोबारा से अपलोड करना होगा। सबसे पहले हम बात करते हैं मुख्यमंत्री की घोषणा के बाद मुख्यमंत्री युवा सम्बल योजना 2019 के तहत 16 जुलाई तक उनतीस हजार उन्नीस और नए पात्र बेरोजगार लोगों को जोड़ा गया है। उन्होंने बताया कि पूर्व की योजना एवं मुख्यमंत्री युवा सम्बल योजना में 30 मई 2019 तक उनहत्तर करोड़ बयालीस लाख रुपए का भुगतान पात्र बेरोजगारों को दिया जा चुका है। साथ ही अब तक एक लाख तिरपन हजार छह सौ सत्तावन आशार्थियों को एक सौ बाईस पॉइंट तिरालीस करोड़ रुपए की राशि बेरोजगार भत्ते के रूप में वितरित की गई है। अब हम आपको बताते हैं कि बेरोजगारी भत्ता पाने के लिए आपके पास आय प्रमाण पत्र कैसा होना चाहिए। जो आई का फॉर्मेट दिया गया अनेक्सर आई, इसे आपको दोबारा से भरकर अपलोड करना होगा। तो वो किस तरह से भरना है आपको और कहां कहां पर किस किस के साइन होंगे, ये सभी डिटेल हम डिटेल में आपको बताने वाले हैं।
दोस्तों, जैसे ही आप एस एस ओ I D में लॉगिन होते हैं, उसके बाद में आप एम्प्लॉयमेंट में जाते हैं तो आपके सामने इस तरह से ओपन होता है। यानी कि अगर आपके पास ऑब्जेक्शन का मैसेज आए कि आपके आय प्रमाण पत्र का आई जो फॉर्मेट है एनेक्सर आई, वो दोबारा से अपलोड करना होगा, तो आप यहाँ से डाउनलोड कीजिए। उसके बाद में उसे कैसे भरना है वो हम डिटेल में बताएंगे। साथ ही आप जितने भी प्रमाण पत्र यहाँ पर अपलोड करेंगे वो आपके आधार से ओटीपी आने के बाद में यहाँ पर ओटीपी के द्वारा जो वेरीफाई होंगे वो ई साइन होंगे। तो ई साइन किए हुए ही प्रमाण पत्र माने जाएंगे। तो आपके आधार में मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ होना चाहिए। साथ ही ये सभी 1 से 10 तक जो दिए गए हैं पॉइंट, ये प्रमाण पत्र 500 के बी से ज्यादा भी नहीं होने चाहिए। यहाँ पर आप सभी देखेंगे 6 नंबर में दिए गए इनकम डिक्लेरेशन आई, यानी कि इसे आपको दोबारा से अपलोड करना होगा। साथ ही जो रेड अक्षर में लास्ट लास्ट में दिया गया for back to citizen by department please resubmit only annexure I and self signed from mentioned as serial number 10, यानी कि आपको अनेक्सर आई है वो दोबारा से अपलोड करना होगा। साथ ही 10 नंबर जो सेल्फ डिक्लेरेशन है साइन किया हुआ वो भी आपको दोबारा से अपलोड करना होगा। दोस्तों, अगर आपने पहले से अपलोड कर रखा है पुराने वाला फॉर्मेट तो आपको दोबारा से आय प्रमाण पत्र का आई जो दिया गया एनेक्सर उसे दोबारा से अपलोड करना होगा। आप किस तरह से भरेंगे, उस पर कितने रुपए का स्टाम्प लगेगा, वो सभी डिटेल हम आपको बताने वाले हैं। इनकम डिक्लेरेशन आई दोबारा भरवाने का यही मतलब है कि दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आय प्रमाण पत्र में जो आय होती है वो एक आदमी की होती है, यानी कि जो परिवार का मुखिया होता है उन्हीं की होती है। लेकिन ये जो प्रमाण पत्र दिया गया है इसमें संपूर्ण परिवार की आय आपको यहाँ पर लिखनी होगी। रेड अक्षर में जो ऊपर दिया गया है पीडीएफ, जैसे ही आप उस पीडीएफ पर क्लिक करेंगे तो उस फॉर्मेट को आप पीडीएफ में डाउनलोड भी कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, आप जैसे ही यहाँ पर चूज फाइल पर क्लिक करना है, अपलोड करना है, उसके बाद में आप अपने डॉक्यूमेंट को देखेंगे, व्यू पर क्लिक करेंगे, आपके ई साइन होना जरूरी है। जिस प्रमाण पत्र पर ई साइन हो गया वो सही है, अगर ई साइन नहीं हुआ है तो वो सही नहीं है। इसलिए दोस्तों आधार कार्ड से ओटीपी के द्वारा वेरीफाई किया जाता है कि ये सभी प्रमाण पत्र आपके ही हैं। दोस्तों ये ऑनलाइन अटेस्टेड करने का एक नया तरीका है ई साइन करने का। सभी प्रमाण पत्र है वो ई साइन होंगे। अब हम आपको बताते हैं कि आपका अनेक्जर आई है वो कैसे भरना है। तो आइए दोस्तों हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। यह है दोस्तों परिशिष्ट आई यानी कि अनेक्जर आई। आप सभी देख सकते हैं आय का घोषणा पत्र। यहाँ पर आपको दस रुपए की स्टाम्प टिकट चिपकाना है। उसके बाद में सेंट्रल नोटरी के द्वारा इसे अटेस्टेड भी करवाना है। साथ ही आपकी एक फोटो रहेगा जिसका बेरोजगारी भत्ते का फॉर्म अप्लाई कर रहा है उसी के नाम से ये फॉर्म भरा जाएगा, उसी का फोटो रहेगा, उस फोटो को भी अटेस्टेड करवाना है। उसके बाद में प्रार्थी का नाम, जो बेरोजगारी भत्ते का फॉर्म अप्लाई करा है उसका नाम, उसके पिता का नाम, निवास स्थान का पता पूरा यहाँ पर भरना होगा। गांव कौन सा है, तहसील कौन सी है, जिला कौन सा है, ये सभी डिटेल भरना होगा। जन्म दिनांक क्या है, जन्म स्थान क्या है, उम्र क्या है, और यहाँ पर लिंग, वैवाहिक स्थिति, धर्म, जाति, उपजाति अगर है तो यहाँ पर आपको पेन से भरना होगा। उसके बाद में आता है आठ नंबर, क्या आप या फिर आपके परिवार के राजस्थान के मूल निवासी है तो हाँ। उसके बाद में क्या आप आयकरदाता है, है तो हाँ करना है, वरना इसे नहीं करना है। उसके बाद में हम बात करते हैं मोबाइल नंबर आपको दस नंबर में भरना है, ग्यारह नंबर में पैन कार्ड अगर है तो भरना है, नहीं इसे ब्लैंक छोड़ देना है। उसके बाद में बारह नंबर अगर आपके पास टिन नंबर है तो आप यहाँ पर भर सकते हैं। तेरह नंबर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, परिवार के सदस्य व उनकी वार्षिक आय का विवरण, परिवार के समस्त सदस्यों के नाम का उल्लेख करें। आपके राशन कार्ड, बावास कार्ड में जितने भी परिवार के सदस्य हैं उन सभी का आपको यहाँ पर सीरियल वाइज one two three four five six seven दिए गए हैं, यहाँ पर आपको नाम लिखना होगा। एक नंबर है परिवार का जो मुख्य है उसका नाम लिखेंगे, प्रार्थी के साथ में क्या संबंध है, पिता है, माता है, जो भी है यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद में व्यवसाय की प्रकृति क्या है, खेती करते हैं या फिर अन्य किसी प्रकार का कोई बिजनेस है तो वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। वार्षिक आय क्या है तो वो आपको रुपयों में लिखनी होगी। उसके बाद में दो नंबर आप आपके राशन कार्ड में जो सदस्य हैं उन सभी का यहाँ पर नाम लिखना होगा और प्रार्थी के साथ में क्या क्या संबंध है वो यहाँ पर लिखने होंगे। साथ ही अगर आपके परिवार के कोई भी सदस्य अगर कार्यरत नहीं है या फिर किसी प्रकार का कार्य नहीं करते हैं तो आप यहाँ पर ब्लैंक छोड़ सकते हैं। उसके बाद में आता है परिवार की कुल वार्षिक आय, यहाँ पर आपको रुपयों में लिखनी होगी, चाहे वो दस हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार, पचास हजार, दो लाख से कम है तभी आप एलिजिबल हैं बेरोजगारी भत्ता या फिर मुख्यमंत्री युवा सम्बल योजना 2019 के लिए। अगर आप महिला है तो आपको पैंतीस सौ रुपये, अगर आप पुरुष हैं तो आपको तीन हजार रुपये प्रति माह दो साल तक मिलेंगे। उसके बाद में आता है चौदह नंबर, उक्त तथ्यों के सत्यापन स्वरूप दो उत्तरदायी व्यक्तियों के साक्ष्य प्रमाण पत्र, यानी कि अनेक्सर के है वो साथ में है, उसमें दो उत्तरदायी व्यक्तियों के साइन भी है। यहाँ पर अंत में दिनांक और स्थान भरना है और यहाँ पर नोटरी के द्वारा अटेस्टेड करवाना है। साथ ही आप जिस नोटरी के द्वारा अटेस्टेड करवाएं वो यहाँ पर क्रम संख्या लिखेंगे, दिनांक लिखेंगे और यहाँ पर लिखेंगे कि इतने नंबर पर दर्ज किया गया, जैसे यहाँ पर दिया गया क्रम संख्या पाँच सौ उनतीस दिनांक पंद्रह सात दो हजार उन्नीस को दर्ज किया गया है। उसके बाद में उस प्रार्थी का नाम, पिता का नाम, उसका एड्रेस क्या है वो सभी यहाँ पर दिया हुआ मिलेगा आपको। नोटरी द्वारा यहाँ पर आपको प्रोवाइड किया जाएगा। ये सभी जो स्टाम्प से संबंधित जो भी प्रमाण पत्र अटेस्टेड से संबंधित ये नोटरी के द्वारा करवाया जाएगा। उसके बाद में प्रार्थी के यहाँ पर हस्ताक्षर होंगे और यहाँ पर ये रजिस्ट्रेशन नंबर होना जरूरी है। जिस भी नोटरी के द्वारा आप अटेस्टेड करवाएं उसके रजिस्ट्रेशन नंबर और एक्सपायरी डेट दोनों होना जरूरी है, तभी आपका ये फॉर्म सक्सेसफुल सबमिट होगा, अप्रूव होगा। प्रमाण पत्र के फॉर्मेट को सावधानी पूर्वक देख लें। यहाँ पर दस रुपये का स्टाम्प चिपकाना है। साथ ही ये जो ऊपर दिए गए हैं पाँच सौ उनतीस, ये भी एक रजिस्ट्रेशन नंबर है, जिस भी ये नोटरी के द्वारा अटेस्टेड किया गया उसके द्वारा यहाँ पर ये नंबर दिए गए हैं। तो आप सभी इसे ध्यानपूर्वक भरें।
अगर आपके पास आय प्रमाण पत्र का ऑब्जेक्शन आया हुआ है या फिर आपके आय प्रमाण पत्र वो पुराने वाले फॉर्मेट में है तो आपको इसी फॉर्मेट में दोबारा से अपलोड करना होगा। दोस्तों, अगर आप इसे पीडीएफ में या फिर जेपीजी में डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहां से आप इसे डायरेक्ट डाउनलोड कर आपको भरना है, साइन करना है, नोटरी के द्वारा अटेस्टेड करवाना है और दस रुपये का स्टाम्प टिकट है वो चिपकाना है और इसे अपलोड कर देना है पीडीएफ में। अब हम आपको बताते हैं कि सेल्फ डिक्लेरेशन है वो आप किस तरह से भरेंगे। दोस्तों, ये है सेल्फ डिक्लेरेशन, यानी कि प्रार्थी द्वारा योजना की शर्तों को पूर्ण करने संबंधी स्वयं घोषणा पत्र। यहाँ पर प्रार्थी का नाम, जो बेरोजगारी भत्ते का फॉर्म अप्लाई कर रहा है उसका नाम, उसके पिता का नाम, यहाँ पर जो भी लागू हो उसे रख लें, जो लागू नहीं हो उसे काट देना है। उसके बाद में प्रार्थी के हस्ताक्षर करना है और इसे स्कैन करना है और पीडीएफ में अपलोड कर देना है दस नंबर पॉइंट पर। दोस्तों, इसे भी आपको दोबारा से अपलोड करना होगा, क्योंकि जैसे ही आप अपलोड करेंगे उस टाइम आपके पास आधार से मोबाइल पर ओटीपी आएंगे और उसी डेट में आपके ई साइन होंगे, इसलिए आपको इसे दोबारा से अपलोड करना होगा। तो दोस्तों, ये तो था आज का हमारा वीडियो अनेक्जर आई बेरोजगारी भत्ता 2019 या फिर मुख्यमंत्री युवा सम्बल योजना 2019 का जो अनेक्जर आई दिया गया है इसे आपको किस तरह से भरना है और दोबारा से आपको कैसे अपलोड करना है। उम्मीद करते हैं दोस्तों हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, आपके समझ में आई होगी। अगर फिर भी आपके मन में सवाल विचार है तो आप में कमेंट कर सकते हैं, हमारी तरफ से आपको रिप्लाई किया जाएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।